नमस्कार दोस्तों, all TET taiyari channel में आप सभी साथियों का फिर से एक बार स्वागत है। साथियों, स्कूलों में गर्मी छुट्टी जून के पहले हफ्ते तक बढ़ाए जाने को लेकर के राजभवन से लेटर लिखा गया था और जैसे ही लेटर शिक्षा विभाग में पहुंचा, पर मुख्य सचिव KK पाठक जी के बीच में पहुंचा, वैसे ही वीसी में इन्होंने आदेश क्या दिया है वो आप सभी स्क्रीन पर देख रहे होंगे कि कई जिलों के डीओ ने जारी किया पत्र, चेतना सत्र का संचालन सुबह छः बजे से करने का आदेश KK पाठक जी के द्वारा दिया गया, इस शिक्षा विभाग के द्वारा दिया गया। शिक्षकों को भेजनी होगी सेल्फी। लगातार आप सभी देख ही रहे हैं कि शिक्षकों को भी एक तरह से देखा जाए तो प्रताड़ित ही किया जा रहा है। ठीक है, ड्यूटी वो कर रहे हैं, बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा दे रहे हैं, लेकिन सभी के लिए एक सुविधा होनी चाहिए। सुविधा के तहत ही किसी भी चीज़ का फ़ायदा आप उठा सकते हैं, चाहे वो किसी भी विभाग में आप उठा करके देख लीजिए। सुबह पाँच बज के पैंतालीस मिनट पे शिक्षकों को किसी भी हालात में अपने विद्यालय में पहुंच जाना है। ये मेरा कहना नहीं है, यह अपर मुख्य सचिव KK पाठक जी का जी के द्वारा वीसी में कहा गया। और आप सभी को मैं लगातार याद दिला रहा हूं कि राजभवन से KK पाठक जी को एक पत्र भी भेजा गया था, उसको कहीं से भी लागू करने को लेकर के शिक्षा विभाग की तरफ से कोई भी प्रतिक्रिया नहीं आया, लेकिन वीसी में यह आदेश दे दिया गया है कि बिहार में स्कूल टाइमिंग को लेकर के KK पाठक और सख्त हो गए। मतलब कहीं से कोई सुविधा की बात करता है या कोई नुकसान की बात करता है तो उस पर KK पाठक जी सख्त क्यों हो जाते हैं? ये बहुत बड़ा प्रश्न है शिक्षक का और विद्यार्थी का और अभिभावक का और पूरे बिहार के जितने भी हमारे नेता हैं, जनता है, सभी का, कि आखिर KK पाठक जी किसी भी मतलब नियम के बारे में सोचते क्यों नहीं हैं। आखिर आप 5:45 में बच्चों को, शिक्षक को विद्यालय बुला रहे हैं, 6 बजे आप चेतना सत्र की शुरुआत करने के लिए कह रहे हैं, तो आपको ये भी देखना होगा कि अभी बरसात का मौसम बिहार में पूरे 2 से 3 महीना, गर्मी पूरी, मतलब सब कुछ मिला करके मैं कहना चाह रहा हूं, तो इसमें कोई भी शिक्षक ससमय विद्यालय कैसे उपस्थित हो जाएगा? कोई विद्यालय में ही तो घर नहीं है उनका ना। भी आप एक पंचायत को उठा करके देख लीजिए तो पूरे पंचायत का विद्यार्थी को आने में थोड़ा सा समय तो लगेगा ही विद्यालय में, और वो भी सुबह सुबह आप 6 बजे चेतना सत्र की प्रारंभ करने को कह रहे हैं, तो गार्जियन भी तब उठेंगे, उनको तैयार करेंगे तभी विद्यालय आएंगे। तो यहाँ पर सबसे बड़ी बात यह है कि KK पाठक जी किसी भी नियम के बारे में सोचते नहीं हैं, वो अपने आप में ही जो भी करना चाहते हैं वो करते हैं, और इससे गुणवत्तापूर्ण शिक्षा भी कहीं से हमको नहीं लग रहा है कि आगे की तरफ बढ़ रहा है, उसको कहीं ना कहीं से प्रभावित ही किया जा रहा है, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रभावित ही हो रहा है। गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के लिए सबसे पहले आपको जो आवश्यकता है उसको पूरी करना होगा। मूलभूत सुविधा की आवाज़ हम लोग पहले उठाते थे और उसमें हम लोग ये भी कहते थे कि शिक्षक है नहीं, तो शिक्षक का भी व्यवस्था KK पाठक जी ने किया। जो बात है जायज है तो जायज है। मूलभूत सुविधा में बेंच, डेस्क, पंखा, बिजली, पानी, शौचालय, इस सबको लेकर भी KK पाठक जी काम कर रहे हैं, उसमें कहीं से कोई दोहराई वाली बात नहीं है। और इसमें यह भी देखना होगा कि कौन सी समय को हम लागू करें जिससे बच्चे विद्यालय ससमय आ जाएं, शिक्षक ससमय आ जाएं और मन लगा के बच्चों को पढ़ाएं, उनको गुणवत्तापूर्ण शिक्षा दें। इसको भी एक देखना होगा, क्योंकि आप सब कुछ दे देते हैं, आप बोलेंगे कि समय से पहले ही आप विद्यालय आ जाइए, पाँच बजे में आ जाइए और दोपहर में जाइए, तो ये सब फिर शिक्षा को प्रभावित करेगा, ये कहीं से भी उचित नहीं होगा। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं यही शिक्षा विभाग से कहना चाह रहा था, ये प्रश्न था मेरा कि आप जो ज़मीनी हकीकत है, ग्रामीण क्षेत्र की जो समस्या है, शहरी क्षेत्र की जो समस्या है, उसको आप क्यों नहीं देखते हैं कि आखिर जो मैं समय लागू करने जा रहा हूं उससे क्या बिहार के तमाम शिक्षक प्रभावित होंगे, या बच्चे प्रभावित होंगे, या अभिभावक प्रभावित होंगे? क्योंकि लगातार ये कहा जा रहा है कि भाई पौने छः बजे किसी भी हालात में आपको विद्यालय में उपस्थित रहना ही होगा। तो पौने छः बजे आप समझ सकते हैं सूर्योदय का समय होता है। तो इसको लेकर के लगातार परेशान हो रहे थे हमारे भाई बहन, हमारे उनके द्वारा यह प्रश्न भी किया गया था। तो मैं यही आप सभी से निवेदन करूंगा कि इसको लेकर के एक प्रमुखता से आवाज़ जो है उठनी चाहिए और जो हमें समस्या है उस समस्या का समाधान के लिए भी हम लोग KK पाठक जी से, शिक्षा विभाग से विनम्र निवेदन भी करेंगे, क्योंकि निवेदन के सिवा और कुछ नहीं है। जैसे कुछ इधर उधर होता है KK पाठक जी और सख्त हो जा रहे हैं। जब राज्यपाल की बात नहीं सुन रहे हैं KK पाठक जी, तो शिक्षक की बात कहाँ से सुनेंगे, विद्यार्थी की बात कहाँ से सुनेंगे, अभिभावक की बात कहाँ से सुनेंगे? लेकिन उनको सुनना होगा। यदि गुणवत्तापूर्ण शिक्षा को आगे ले चलना है तो उसके लिए आपको सभी की बातों को ध्यान में रखना होगा। तो बड़ी अपडेट जो ये आ रही थी सुबह से, इसमें यह प्रश्न था कि आखिर KK पाठक जी राज्यपाल की बात को क्यों नहीं सुने। आप बने रहिए all TET taiyari चैनल के साथ। पल पल की अपडेट आप सभी को शिक्षा विभाग का देता हूं, देता रहूंगा, विश्वास दिलाता हूं। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को जोर दबा दीजिएगा। अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते अगले वीडियो में। सर धन्यवाद साथी।